नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। एशिया के दो देश आर्मीनिया और अजरबैजान की लड़ाई बहुत खतरनाक मोड़ लेती जा रही है। रूस के मास्को फॉरेन इंटेलिजेंस चीफ ने कहा है कि Nagorno-Karabakh और आसपास का क्षेत्र इस्लामिक आतंकवाद का रूस में प्रवेश के लिए launch pad साबित हो सकता है। रूस ने 25 से अधिक वर्षों से चली आ रही इस लड़ाई के दुष्परिणामों की तरफ इशारा करते हुए कहा है कि जल्दी से जल्दी इसे बंद होना चाहिए। दोनों देश की सेनाएँ 27 सितंबर से आपस में भिड़ी हुई है और लड़ाई का जो मैदान बना है वो बना है Nagorno-Karabakh. अजरबैजान संघर्ष टालने के लिए राजी नहीं हो रहा है। वो कह रहा है कि एक ही शर्त है, जब आर्मीनिया इस बात के लिए राजी हो कि वो एक टाइम बाउंड पीरियड में Nagorno-Karabakh को खाली कर देगा। क्रेमलिन के प्रवक्ता दमित्री पेस्कोव ने लड़ाई बंद करने की अपील करते हुए कहा कि इसे जल्दी से जल्दी करना होगा, नहीं तो परिणाम घातक होंगे। रूस के विदेश मंत्री सर्गेई लावरोव ने चिंता व्यक्त की है। रूस के फॉरेन इंटेलिजेंस सर्विस के प्रमुख सर्गेई नार्स्किन ने कहा है कि संघर्ष में जो भाड़े के सैनिक आ रहे हैं वो मिडिल ईस्ट के आतंकवादी हैं। हजारों कट्टरपंथियों से जूझ रहे हैं। अब काराबाख युद्ध में पैसा कमाने की उम्मीद करते हुए कट्टरपंथी कूद पड़े। उन्होंने चेतावनी दी कि दक्षिण का केसस क्षेत्र अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी संगठनों के लिए नया launch pad बन सकता है और रूस तमाशबीन नहीं बना रहेगा। सर्गेई की टिप्पणी तुर्की के विदेश मंत्री मेवलूत कैवुसोग्लू के उस बयान के बाद आई है जिसमें तुर्की ने मास्को पर युद्ध विराम के कोशिशों के नाम पर अधिक सक्रियता दिखाने का आरोप लगाया था। रूस, फ्रांस और America जो है मध्यस्थता के जितने भी प्रयास किए हुए सब विफल हो चुके हैं। इन्होंने शांति की भी अपील की थी। तो ये बात किसी से नहीं छिपी है कि पाकिस्तान और टर्की ने अपने लड़ाके भेज रखे हैं Nagorno-Karabakh में और उसी की तरफ Russia इशारा कर रहा है कि ये जो है आतंकवादियों का लॉन्चिंग पैड साबित हो सकता है। उन्नीस सौ इक्यानवे से चौरानवे में Nagorno-Karabakh में युद्ध विराम के, के बाद 27 सितंबर से जो नई जंग छिड़ी है, इसकी वजह से जो है दुनिया के और देश भी चिंतित होने लगे हैं। Nagorno-Karabakh में जो है अब तक 250 से अधिक सैनिक और 19 नागरिक मारे जा चुके हैं। एक साक्षात्कार में सीरियाई नेता बशर अल असद ने कहा है कि तुर्की के राष्ट्रपति तैयब एर्दोगन इस हिंसा को भड़काने के दोषी है। फ्रांसीसी राष्ट्रपति ने भी आरोपों को दोहराया। उन्होंने कहा है कि तुर्की ने सीरिया के जिहादियों को संघर्ष में लड़ने के लिए भेजा है। अब अंदाजा लगाइए, दो देश खुल करके बोल रहे हैं कि तुर्की सीरिया के जिहादियों को संघर्ष के लिए भेज रहा है। पाकिस्तान पे भी ये आरोप है। ऐसे में ईरान और Russia चिंतित क्यों ना हो, क्योंकि ईरान का की जो सीमा है वो इन देशों से मिलती है। Russia का आर्मेनिया से रक्षा संधि है। बार बार वो समझा रहा है, लेकिन ये अजरबैजान मानने को तैयार नहीं है। आर्मेनिया जो है वो कह रहा है कि यदि अजरबैजान नहीं मानता है तो फिर हम कैसे माने।
ये स्वाभिमान की लड़ाई है। ये स्वाभिमान की लड़ाई कहीं तीसरे युद्ध का, विश्व युद्ध का अखाड़ा ना बन जाए, इसको लेकर के दुनिया चिंतित है। गनीमत है कि America और Russia, फ्रांस भी उसमें शामिल है, ये तीनों इस मामले में एक सुर से बोल रहे हैं। कोई किसी देश के फेवर में नहीं आ रहा। जिस दिन कोई देश किसी देश के फेवर में कूदा, उसी दिन तीसरा विश्व युद्ध छिड़ जाएगा। टर्की और पाकिस्तान जो कूद कूद करके आ रहे हैं अजरबैजान का साथ देने के लिए, ये इनको एक दिन भारी पड़ेगा। जैसे इसको लेकर के कोई और अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना।